मैं गांव पिपरी कला आया हुआ हूं, जो मैहर तहसील में आता है। यहाँ हमारे किसान बंधु ने अपनी इस धान की रोपा फसल में बायर के काउंसिल एक्टिव प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया था। किसान भाई से समझते हैं पहले उनका परिचय और बाद में फिर उनका क्या अनुभव रहा काउंसिल एक्टिव का। सर, आपका परिचय?
मेरा मेरा नाम सोनू कुशवाहा, मैं पिपरा कला से हूँ।
जी। जी।
मैंने एक एकड़ में दवाई डाली काउंसिल एक्टिव।
जी। जी।
इसके बाद उसमें न चौड़ी पत्ती का चारा, न सकरी पत्ती का पंचूहा, न चौड़ी पत्ती का कोई घास, कोई भी नहीं जमा।
अच्छा, इसके पहले आप पिछले वर्ष आपने आ, कोई दवाई इस्तेमाल की थी और उसका अनुभव बताइए कि कैसे खरपतवार उगता था।
पिछले साल मैं डाला था, आपके वो आता है क्या बोलते हैं साथी पाउडर, तो उसमें जमाया था, उसमें केवल पंचूहा बस मरता।
जी। जी। उसमें अच्छा, उसमें केवल पंचूहा भर मरता।
हाँ,
और हमारे काउंसिल एक्टिव में आ, कोई खरपतवार उगा है?
कोई चारा नहीं उगा।
कौन कौन सा खरपतवार उगता था आपके खेत में?
पंचूहा उगता था, चौड़ी पत्ती का चारा उगता था और और कई चारे घास उगते थे।
जी। कई प्रकार के घास उगते हैं।
हाँ, बट्टा अट्टा वगैरह।
हाँ, तो हमारे किसान भाई को जैसा आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है और चौड़ी, सकरी, सेज कोई भी खरपतवार नहीं उगा है, बिल्कुल खेत चिकना दिख रहा है। आपने इसका इस्तेमाल कब किया था? रोपा लगने के कितने घंटे बाद किया था?
चौबीस घंटे के अंदर किया हूँ
चौबीस घंटे के अंदर स्प्रे के माध्यम से किया, खाद स्प्रे के माध्यम से किया था आप।
स्प्रे। हाँ,
तो दूसरे किसान भाइयों को आप क्या संदेश देंगे इस वीडियो के माध्यम से?
स्प्रे के माध्यम से कर सकते हैं या कि फिर यूरिया के साथ डाल सकते हैं।
जी बिल्कुल। नहीं, आप दूसरे किसान भाइयों को क्या संदेश देंगे कि वो माध्यम से उनको क्या बोलेंगे कि वो इसका उपयोग करें?
इस वीडियो के माध्यम मैं तो यही कहूँगा कि सभी लोग यूज करें।
सभी लोग यूज हाँ, बहुत है ना।
हाँ, खरपतवार के लिए बहुत अच्छा है।
इससे तो इसके पहले आप काफ़ी परेशान रहते थे खरपतवार से।
हाँ, खरपतवार।
आप दिखा सकते हैं, देख सकते हैं, एक भी खरपतवार नहीं होगा। अभी इसमें पंद्रह दिन हो गए हैं डले हुए। अभी ये पानी इन्होंने छोड़ा है, इन्होंने एक एकड़ में लगाया और एक भी खरपतवार यहाँ चौड़ी सकरी किसी प्रकार का नहीं होगा। दूर तक आप दिखा सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।